तो दोस्तों welcome back. आज हम लेके आ चुके हैं ज़ेब्रोनिक्स की तरफ से gaming keyboard ट्रांसफॉर्मर 1। ये देख सकते हैं आप, ये इसका बॉक्स है, gaming keyboard है। इसके साथ में एक माउस भी आता है, मतलब बेसिकली एक कॉम्बो है गेमिंग माउस और कीबोर्ड का। LED है इसमें, मल्टीपल कलर वाली, ये देख सकते हैं। <clears throat> Gold plated cable है इसकी और मल्टी कलर मोड सपोर्ट करता है। 3 ब्राइटनेस लेवल भी इसमें दिए गए हैं ये। और ये मैंने Amazon से ऑर्डर किया था कुछ 1300 रुपये का। और देखिए यहाँ पे इसकी कॉस्ट वगैरह दी गई है, इतनी दी गई है, हालांकि आपको Amazon में ये कम का मिल जाएगा। और यहाँ पे और भी ये 3 ब्राइटनेस लेवल एलुमिनियम की इसकी बॉडी है, 104 कीज़ वगैरह है, ब्राइडेड केबल है, हाई रेजोल्यूशन सेंसर वगैरह है। आइए हम इसको अनबॉक्स करके देखते हैं कि इसमें क्या है। तो दोस्तों इसके डब्बे के अंदर तो वैसे ज़्यादा कुछ खास आया नहीं है। ये एक कीबोर्ड है अपना और ये इसका इंस्ट्रक्शन है वगैरह, थोड़ा ऐसी है तो इसका कोई मतलब नहीं, इसको अपन अलग करते हैं। ये है मेन चीज़ अपनी, ये कीबोर्ड को अपन ओपन करते हैं, कैसा क्या है, क्वालिटी वगैरह कैसा वर्क करता है। इसकी केबल है दोस्तों, वैसे देखा जाए तो इसकी केबल की जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का केबल है, मतलब ख़राब नहीं होगा जल्दी। अच्छा है ये डिज़ाइन वगैरह है इसका, गेमिंग पैटर्न वगैरह। एक गोल्ड प्लेटेड है, हल्का हल्का आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये थोड़ा सा ये येलो सा गोल्डन सा दिख रहा है ना, ये गोल्ड प्लेटेड है एक्चुअली में, ठीक है। और ये जो उसकी पूरी बॉडी आप देख सकते हैं, ये एल्युमिनियम की बनी हुई बॉडी है, जो कि देखने में काफ़ी स्टाइलिश और अच्छी लग रही है और मजबूत भी है। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है, ख़राब नहीं है, बढ़िया है इसकी बिल्ड क्वालिटी। और देखिए ये इसका मॉडल है ZEB Transformer 1 premium gaming keyboard है। हाँ, प्रीमियम फील तो हालांकि देता है, हैंड्स ऑन में पकड़ने में फील देता है प्रीमियम। और यहाँ पे इसका स्टैंड है, ये आप इसको स्टैंड कर सकते हैं, रख सकते हैं कहीं भी। ये देखिए, आइए हम आप देखते हैं कि इसके साथ एक माउस भी आया है, कॉम्बो है तो माउस भी है, गेमिंग की माउस है। हम इसे देखते हैं कि इसकी क्या है क्वालिटी वगैरह है, कैसा क्या है, बिल्ड कैसा है। तो दोस्तों इसके साथ भी वही वायर आई हुई है गोल्ड प्लेटेड वाली, जो कि बहुत अच्छी है। इसके साथ ही DPI button भी दी गई है बीच में, और ये है ये वाली, ये DPI button है, ये माउस है, ये स्क्रॉल कर सकते हैं, ये माउस वगैरह जो वही बेसिकली जो ऐसा माउस होता है वही है। बस ये है कि ये हैवी बिल्ट में है, क्वालिटी बहुत प्यारी है। ये यहाँ पे ज़ेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग दी गई है यहाँ पे। ये यहाँ लाइट जलती है जब अपन इसको जलाएंगे। यहाँ पे और भी देखिए कंसोल है पूरा गेमिंग का, यहाँ पे आप और भी बटन है, इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं। और साथ ही में यहाँ तो कुछ नहीं है, हालांकि यहाँ है मेन बटन, और यहाँ, यहाँ और यहाँ, ये सब बटन है, ठीक है। और यहाँ पे भी देखिए इसमें इस कीबोर्ड में भी ज़ेब्रोनिक्स की तरफ से इसकी ब्रांडिंग दी गई है, zebronics Transformer 1, है ना। आइए हम इसको अब अपने सिस्टम पे कनेक्ट करके देखते हैं कि ये कैसा चलता है, इसके लाइट मोड वगैरह कैसा कैसा। हाँ तो दोस्तों अब हम इसे अपने लैपटॉप से, अपने सिस्टम से कनेक्ट करके देखते हैं। तो ये यहाँ पे USB है, USB A type. यहाँ पे हम इसको अपने लैपटॉप पे कनेक्ट कर लेते हैं और ये देखिए इसकी लाइट ऑन हो चुकी है कीबोर्ड की, RGB light. अब हम इस कीबोर्ड है, ये माउस है, इसको भी हम कनेक्ट करके देखते हैं कि क्या परफॉर्मेंस देता है। ये देखिए ये कनेक्ट हो चुका है, इसकी भी लाइट चल चुकी है, ये देखिए रेड कलर का। ये DPI button है, इससे अपन कलर वगैरह को भी कंट्रोल कर सकते हैं।
चल अब कीबोर्ड लाइट के पास पहुंचा।
तो अब देखिए ये जो कीबोर्ड है अपना gaming keyboard, यहाँ पे ये लाइट का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे ये देखिए बल्ब बना है, पास करिए ज़रा कैमरे को, यहाँ पे बल्ब बना है। ये देखिए ये मल्टीपल कलर चेंज हो रहे हैं, पैटर्न वगैरह इसके। ये 3 मोड है इसमें बेसिकली। ये देखिए ये एक बंद हो गया, अब एक 1 ये मोड है, 2 और 3 ये मोड दिया गया है इसमें। बढ़िया है वैसे तो, और भी बहुत से मोड है होंगे इसमें, अपन चेक करते हैं। हाँ तो दोस्तों देखिए अब हम इसका गेमिंग टेस्ट करके देखते हैं, एक माउस और कीबोर्ड का गेमिंग का। तो अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया रहा है, यहाँ बोर्ड पे मैंने पढ़ा रहा इसके बॉक्स के ऊपर कि यहाँ पे 3 ब्राइटनेस लेवल होते हैं, ठीक है। ये देखिए एक ब्राइटनेस लेवल ये है, अपन इसको एक बार क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा, फिर एक बार ये और ब्राइटनेस बढ़ गया, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, ये ब्राइटनेस कम ज़्यादा हो रही है इसकी। अब इसको अपन को बंद करना है तो इसको अपन 3 बार दबाएंगे और ये बंद हो जाएगा। अभी अपन ऑन कर लेते हैं क्योंकि अभी अपन गेमिंग का टेस्ट वगैरह कर रहे हैं। ये अच्छा लग रहा है तो ये अपन ये रखते हैं। ये देखिए हम GTA 5 खेल रहे हैं यहाँ पे। ये देखिए ओ भाई ये देखिए, अब अपन यहाँ पे गन भी चला के देखते हैं यहाँ पे। ये देखिए, ये अपना डॉगी भी आ गया है। ये अपन यहाँ पे वो मिसाइल वसाइल के यहाँ पे गन लेते हैं। यहाँ पे ऐसे क्या होगा कि टेस्टिंग भी हो जाएगा। ये देखिए, ये अपन ने गन चला दी, ये देखिए, ठीक है। तो अपन यहाँ से दौड़ लगाते हैं। अपन एक काम करते हैं कि मिसाइल भी मार के देखते हैं कि निशाना सही लग रहा है कि नहीं लग रहा है। ये देखिए, ये अपनी गाड़ी, अपन अपनी गाड़ी पे डैश करते हैं क्योंकि दूसरे की गाड़ी को फोड़ने का कोई मतलब नहीं है, है ना। ये देखिए, पुलिस तो हालांकि फिर भी लगनी थी क्योंकि क्राइम जो किया था। ये देखिए, ये पुलिस भी लग चुकी है। अब क्या हमारा चैनल एक्चुअली में गेमिंग ही बेस्ड था शुरू से, तो गेमिंग भी देख लीजिए अब। ये देखिए पुलिस आ गई है, मगर हम लोग डरते नहीं है पुलिस वुलिस से, अपन सीधे गोली मार देते हैं। ये पुलिस को गोली मार दी अपन ने। ये देखिए हमारा डॉगी भी साथ में हमारे। ये फ़ोन आ गया है, अपने पास फ़ोन भी है। ये थी unboxing ZEB Transformer 1 की गेमिंग माउस एंड कीबोर्ड की कॉम्बो की। और गाइस डिस्क्रिप्शन में इसकी मैं लिंक दे दिया हूँ, आप इस वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं अगर आपको लेना हो। और कमेंट में आप ज़रूर बताइए कि आपको ये gaming keyboard कैसा लगा। मेरी तरफ से इस gaming keyboard और माउस को मिलते हैं 5 में से 3.5 स्टार्स। बहुत अच्छा कीबोर्ड है लगा वैसे मेरे को, इम्प्रेसिव है हर चीज़ से। तो आप इसे ले सकते हैं, बजट सेगमेंट में एक अच्छा गेमिंग कंसोल आ जाता है आपके पास। तो आपको ये unboxing कैसी लगी, रिव्यू कैसा लगा, आप कमेंट में ज़रूर बताइए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी अनबॉक्सिंग, टेक्निकल अनबॉक्सिंग जैसी वीडियो देखने के लिए। Thank you guys.